अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें, जिससे आपको मिलेगी मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी फैमिली? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ और सुबह सुबह का वक्त है और ये मेरा गार्डन जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। <laughs> और बच्चे जो हैं स्कूल चले गए हैं और अभी मैं बनाने जा रही हूँ अपने लिए चाय और बर्तन वगैरह भी पड़े हुए हैं धोने के लिए। तो इंशाल्लाह सबसे पहले करूँगी मैं नाश्ता, क्योंकि भूख जो है वो काफ़ी लगी हुई है। तकरीबन सवा नौ का टाइम हो गया है और अभी बर्तन भी पड़े हुए हैं सारे, वो मैंने समेटने हैं इंशाल्लाह नाश्ता करने के बाद। और अभी जो हूँ मैं हो रही हूँ रेडी और ये मेरा सूट जो है वो रेडी हो गया है। <laughs> तो आज जुमे का दिन है तो मैंने सोचा कि आज जुमे के दिन नए कपड़े पहनते हैं तो बस मैंने पहना हुआ है और माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा था सबने, जिसने भी देखा है बहुत तारीफ़ की है, कह रहे हैं कि, कह रहे थे कि कपड़े जो हैं वो बहुत अच्छे लग रहे हैं, कलर बहुत नाइस है और आप सब लोगों ने भी बहुत पसंद किया तो उसके लिए थैंक यू वेरी मच. और बस तैयार हो रही हूँ, अलीशा की अपॉइंटमेंट है आज ब्लड टेस्ट की, तो उसे मैंने लेके जाना है और अभी बस रेडी हुई हूँ मैं। और अलीशा को पिक किया है मैंने स्कूल से और आ गए हैं अभी डॉक्टर की सर्जरी में और ब्लड टेस्ट है इसका, वेट कर रहे हैं और ये हो रहा है ब्लड टेस्ट। और माशाल्लाह से अलीशा इतनी ब्रेव है, वैसे हर बात पे बस ज़िद करती है और रोती है, लेकिन माशाल्लाह इतनी ब्रेव है कि ब्लड टेस्ट जो है उसने बिल्कुल भी मना नहीं किया, रोई नहीं है, ये नहीं कहा कि मुझे दर्द होगा मैंने नहीं करवाना। वो इतनी ज़्यादा खुश थी ब्लड टेस्ट के लिए। तो जो नर्स था, मेल नर्स था, वो भी सरप्राइज़ हो गया कि ये तो बिल्कुल बोली भी नहीं है। और ये ब्लड टेस्ट बस हो गया है और अभी हम आए मॉरिसन, मॉरिसन पास ही है तो मैंने कहा कि चलो थोड़ी सी शॉपिंग कर लेते हैं क्योंकि आगे वीकेंड है तो चीज़ें वगैरह घर में ज़रूरत पड़ती हैं। तो बस शॉपिंग वगैरह जो है की है। ऑनियंस मैंने लिए हैं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मुझे बड़ा बैग चाहिए तो छोटा बैग जो था मैंने रख दिया और फिर बड़ा बैग मैंने ले लिया। और बस इसी तरह बस घूम रहे हैं, शॉपिंग वगैरह की है क्योंकि पता है आपको कि वीकेंड जो है होता है तो बच्चे घर पे होते हैं तो कुछ ना कुछ बनाना पड़ता है और चीज़ें जो ज़रूरत होती हैं तो बस वही मैं ले ली हूँ। आलू जो है मैं लेती हूँ डिफरेंट बैग है वो मैं लेती हूँ, शायद मैंने आपको वीडियोस में दिखाया हो, लेकिन वो ख़त्म हो गए थे और मैंने लिए हैं ये डिफरेंट आलू हैं, ये बिल्कुल मट्टी वाले होते हैं तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, मज़े का होता है। तो वही मैंने कुछ लिए हैं और अलीशा ने कहा कि मुझे कुछ खाने के लिए लेना है, तो मैंने कहा कि मैं तुम्हें ट्रीट करूँगी क्योंकि तुम बहुत अच्छी बच्ची थी आज और ब्लड टेस्ट जो है तुमने बिल्कुल रोई नहीं हो, मुझे तंग नहीं किया, तो आज मैं आपको ट्रीट करूँगी। तो यह है कि मॉरिसन के बाद शॉपिंग करने के बाद फिर मैं इसे खाने के लिए लेके जाऊँगी कहीं। और शॉपिंग जो है बस आहिस्ता आहिस्ता हो रही है। और आप लोगों के साथ एक बात शेयर करनी थी कि मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और उन्होंने मुझे गिफ्ट भेजा है, तो यकीन करें मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई है। अगर जो अगर आप सिस्टर ये वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई है, उन्होंने गिफ्ट भेजा है। मैंने कहा कि मैं वीडियो नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी तो मैं उनका गिफ्ट जो है आप सब लोगों के साथ आ, सारी जो मेरी यूट्यूब की फैमिली है इंशाल्लाह आप सबके साथ मैं शेयर करूँगी। तो इंशाल्लाह वीडियो के एंड में मैं आपके साथ गिफ्ट जो है शेयर करूँगी, उन्होंने मेरे लिए क्या भेजा है। और स्पेशली उन्होंने मेरे बच्चों को याद रखा, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है इस बात की कि you know आपने बच्चों को, मेरे बच्चों को याद रखा और उनके लिए भी आपने कुछ लेने के लिए कुछ भेजा है। तो यकीन करें मैं दिल से आपसे thank you करती हूँ और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह आपके बच्चों को भी बहुत सेहत दे और ज़िंदगी दे। और खाना खाने हम आ गए हैं और खाना वगैरह खाया है हमने। अलीशा ने बर्गर लेना था और ये मैंगोज़ मैंने लिए हैं, लेकिन मैंगो वाले ने जो है वो मेरे साथ थोड़ी सी ट्रिक खेली है और सारे मैंगो मैंने चेक करके लिए थे, लेकिन फिर भी एक मैंगो जो है वो ख़राब निकला था। तो शॉपिंग वगैरह सारी की है मैंने, जो चीज़ें चाहिए थी बस ली हैं। और ये है कि बस जो जो चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं वो मैं लेती रहती हूँ, एक दफ़ा सब चीज़ें नहीं लेके आती हूँ। और अभी हो गया है शाम का वक्त और बच्चे मस्जिद से आ गए हैं और उनके लिए बनाने जा रही हूँ मैं आज फ्राइड चिकन के रैप्स उन्हें खाने थे, तो चिकन मैं लेके आई थी मॉरिसन से। और अभी जो है मिंट सॉस मैं बना रही हूँ, योगर्ट एंड मिंट सॉस। और इसके लिए योगर्ट मैंने लिया है और जो मिंट सॉस रेडी जो मिलती है और ये रेडी मिलती है मिंट सॉस, वो मैंने इसमें डाली है। बहुत ही क्विक बनने वाली सॉस है। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट मैं इसमें डालूँगी। और अलीशा जो है हमेशा हमेशा की तरह बस हेल्प करने आ गई है मेरे साथ और <laughs> ये देखें साथ में मिक्स कर रही है। मैंने कहा कि छोड़ दो, लेकिन अभी ये छोड़ने वाली कहाँ है और ये बस मिक्स करना है, ये रेडी है। अगर आपको थोड़ी सी रनी सॉस चाहिए तो आप थोड़ा सा इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा वाटर जो है वो भी ऐड कर सकते हैं। तो आपकी अपनी चॉइस पे है, लेकिन यह है कि बहुत मज़े की सॉस बनती है स्प्रेड वगैरह पे लगाने के लिए इवन समोसे के साथ खाने के लिए। <laughs> और बहुत मज़े की जो है बनती है। और बस ये रैप्स पे लगाने के लिए मैंने बनाई थी क्विक क्विक और बस मैं इतनी ज़्यादा टायर्ड हो गई थी कि बस जल्दी से मैंने यहीं बना ली थी और चिकन जो है फ्राई हो रहा है। इस पर बस मसाला जो है मैंने लगाया था और कोई ख़ास चीज़ नहीं लगाई इस पर और बस फ्राई कर रही हूँ। मेरे ख़्याल में पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि मैं कैसे बना रही हूँ। और टेबल जो है रेडी हो गया है और यकीन करें कि ऐसा लग रहा था कि रमज़ान का जैसे हम टेबल सेट करते थे वैसा बस टेबल लग रहा था तो हमने इंजॉय किया है। और अभी जो है सैटरडे है और सैटरडे के दिन हम गए थे बाहर खाना खाने के लिए सारी फैमिली के साथ और मेरे ख़्याल में बहुत से लोगों को वो पता चल गया होगा कि ये कौन सी जगह है, ये शिमलाज़ है। और मेरे बच्चों को यहाँ का खाना जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है, स्पेशली इनके जो चिकन डोनर और नान होते हैं, मेरे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद हैं। तो सारी फैमिली ने सोचा कि चलो चलते हैं यहाँ पे और बस खाना खाने आए हैं और माशाल्लाह से काफ़ी बड़ा टेबल था, बच्चों ने काफ़ी इंजॉय किया है और अलीशा जो है वो कर रही है कलरिंग। तो वेट कर रहे थे खाना खाने के लिए। खाना अभी तक आया नहीं था, हमने ऑर्डर दे दिया था लेकिन टाइम था अभी। तो उन्होंने बच्चों को कलरिंग बुक्स और पेन्स वगैरह दिए थे कलरिंग करने के लिए, थोड़ा सा बच्चों को बिज़ी रखने के लिए। तो बस कलर वगैरह कर रहे हैं, लेकिन यह है कि इतना ज़्यादा शोर नहीं किया बच्चों ने क्योंकि सारे कज़न्स भी थे इनके साथ तो बातें करते रहे हैं और खाना जो है वो आ गया है। और बहुत मज़े का खाना था, सबने बहुत इंजॉय किया है, गप्पे शप्पे लगाई हैं, साथ में खाना खाया है और काफ़ी जो है अच्छा टाइम स्पेंड हो गया है फैमिली के साथ। और खाना वगैरह जो है ख़त्म हो गया है और खाना सबका आ गया था, लेकिन मेरा खाना जो है वो सबसे लेट आया। <laughs> मेरा ऑर्डर जो है वो भूल गए थे। तो <laughs> ये हुआ कि फिर वेटर को हमने बुलाया और कहा कि आपने मेरा खाना तो दिया नहीं है, तो फिर उसने यह है कि अपोलोजाइज़ किया और कहा कि आपको पाँच मिनट वेट करना पड़ेगा। तो यह है कि मेरा खाना आ गया था और मैं सबसे लास्ट में फ़िनिश हुई थी और बच्चों ने भी माशाल्लाह इंजॉय किया है, खाया है बस खाना और फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड हुआ है। तो बस घर जाने के लिए तैयारी कर रहे थे और ये छुटकू सा जो है ये मेरे हस्बैंड की जो नीज़ है, उनके बेबीज़ हैं और ये ट्विन्स हैं माशाल्लाह से, ट्विन बॉयज़ हैं। तो ये हमारे घर पे आए हुए थे तो मैंने कहा कि मैं आप लोगों के साथ थोड़ी सी वीडियो जो है बेबी की शेयर करूँ। और माशाल्लाह से अल्लाह इन्हें सेहत और ज़िंदगी दे, माशाल्लाह बहुत क्यूट हैं और अलीशा जो है बस इन पे जान देती है, बहुत ज़्यादा प्यार करती है इनके साथ। और जब जाते हैं तो आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा खेलती है उनके साथ और इतना ज़्यादा इंजॉय करती है और माशाल्लाह से वो भी इतना इंजॉय करते हैं, इतना खुश होते हैं। और यकीन करें कि मुझे भी बहुत अच्छा लगता है उनके साथ खेलना और बातें करना उनके साथ और बहुत हंसते हैं और बहुत मज़ा आता है। और ये हैं वो गिफ्ट्स जो मेरी सिस्टर, बहुत प्यारी सिस्टर हैं, उन्होंने मुझे भेजे हैं। और उन्होंने कहा था कि मैं उनका नाम जो है वो मेंशन ना करूँ वीडियो में, तो मैं नाम उनका मेंशन नहीं कर रही हूँ एज़ I promised, तो नाम उनका मैं नहीं बता रही हूँ, बस जो गिफ्ट्स उन्होंने भेजे हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और ये सूट्स हैं जो उन्होंने मुझे भेजे हैं, माशाल्लाह से तीन सूट बहुत प्यारे थे, मुझे बहुत अच्छे लगे। और मैं सोच रही हूँ कि ये वाला सूट जो है उनकी तरफ से जो गिफ्ट है मैं ईद के लिए स्टिच करूँगी और इंशाअल्लाह हो सकता है कि ईद के दूसरे दिन अगर ज़िंदगी रही तो मैं इंशाअल्लाह स्टिच करके मैं इसे पहनूँगी। और मुझे बहुत पसंद आया था और उनका बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे। आपने इतना सोचा मेरे बारे में और मुझसे इतना you know इतने प्यार और रिस्पेक्ट से उन्होंने मेरे लिए गिफ्ट भेजा, तो यकीन करें कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और मुझे दिली जो है वो खुशी हुई है। तो ये सूट्स जो है उन्होंने भेजे हैं और साथ में उन्होंने लेटर भी सेंड किया था और बच्चों के लिए गिफ्ट लेने के लिए <laughs> उन्होंने कुछ सेंड भी किया था, तो उसके लिए आपने मेरे अलावा मेरे बच्चों को भी याद रखा, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और ये लेटर जो है वो उन्होंने भेजा था साथ में और लेटर पे उनका नाम लिखा हुआ है, तो लेटर मैंने फ़ोल्ड कर दिया था और यहाँ पे मेरा नाम और उनका लेटर है वो मैंने आपके साथ शेयर किया है और उनका नाम नीचे है तो मैंने वो शो नहीं किया है। तो उम्मीद है कि आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा और मेरी सिस्टर ने जो गिफ्ट भेजे हैं वो भी आपको अच्छे लगे हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ आप उनके बच्चों के लिए और उनके लिए और ख़ास कर उनके बेटों के लिए बहुत ज़्यादा दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला उन्हें बहुत सारी सेहत और ज़िंदगी दे, आमीन। तो मैं मिलूँगी आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।